तो हेलो दोस्तों, Aarav Sporting यूट्यूब चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आज है 22 जून 2024। तो जैसे कि मैं कल आप लोगों को बताया था कल के वीडियो में कि आज कल से यानी कि लगातार jsa League यानी कि जमशेदपुर स्पोर्टिंग एसोसिएशन द्वारा आयोजित लीग प्रतियोगिता का सारा मैच का अपडेट दिया जाएगा इस चैनल पर। तो इसीलिए दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और इस तरह का jsa League का जानकारी इस चैनल पर आता रहेगा। तो ठीक है दोस्तों, अभी जो ताज़ा तरीन जानकारी है कल का मैच का, यानी कि 21 जून 2024 का जो मैच हुआ था, कौन टीम विजेता हुआ और कौन-कौन खिलाड़ी ने गोल किया था, वो सब का जानकारी दी जाएगा। और आज यानी कि 22 जून 2024 को कौन-कौन सा टीमें के बीच मैच होने वाला है उसका भी जानकारी दिया जाएगा इस वीडियो में। तो ठीक है दोस्तों, बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। तो कल के जो ए डिवीज़न के ग्रुप बी में जो मैच हुआ था विकास समिति वर्सेस अंबेडकर फुटबॉल क्लब के बीच, जिसमें अंबेडकर फुटबॉल क्लब ने विकास समिति को 6-0 से परास्त किया और अंबेडकर फुटबॉल क्लब की ओर से सुभाष माझी ने पहला गोल किया था। उसके बाद अमन हांसदा ने एक गोल किया, सूरज हेम्ब्रोम ने दो गोल किया, सुरजू सोरेन ने एक गोल किया और मुकेश हेम्ब्रोम ने एक गोल किया। इस तरह से टोटल छः गोल दागा था अंबेडकर फुटबॉल क्लब ने विकास समिति को। ए डिवीज़न के ही ग्रुप ए में जो मैच हुआ था मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब और विजन एपेक्स फुटबॉल क्लब के बीच, जिसमें कि मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब ने 2-1 से ये मैच जीता। और जो मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब की मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब की ओर से संजय टुडू ने एक गोल किया और दुखू सोरेन ने एक गोल किया। वहीं विजन एपेक्स फुटबॉल क्लब की ओर से भूलन किस्कू ने एक गोल किया था, लेकिन और एक गोल नहीं कर सका विजन एपेक्स, अन्यथा ये मैच ड्रॉ हो सकता था। और शानदार प्रदर्शन रहा यहाँ पर मोहम्मडन स्पोर्टिंग क्लब के खिलाड़ियों द्वारा और 2-1 से ये मैच जीता था। सुपर डिवीज़न में भी एक मैच हुआ था जिसमें कि शिशु दामकोम क्लब और सिंहभूम सॉकर फुटबॉल क्लब के बीच मैच हुआ था, जिसमें कि शिशु दामकोम फुटबॉल क्लब ने 1-0 का एक गोल दाग कर अपनी टीम को विजयी घोषित किया। और शिशु दामकोम क्लब फुटबॉल क्लब की ओर से मधुसूदन मुर्मू ने एक गोल करके अपना निर्णायक गोल दागा था शिशु दामकोम फुटबॉल क्लब की ओर से। और सिंहभूम सॉकर ने लास्ट तक बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था, काफ़ी कोई प्रयास किया गोल करने के लिए और खेल को बराबर में लाने के लिए, लेकिन नहीं कर पाया।
और इसी तरह से शिशु दामकोम क्लब एक जीरो से ये मैच जीता। और जहाँ तक प्रीमियर डिवीज़न का बात करें तो प्रीमियर डिवीज़न में कल का जो मैच था Narwa Pahad sporting club versus Thakkar Bappa club के बीच मैच हुआ था। और और इस मैच में नरवा पहाड़ स्पोर्टिंग क्लब तीन एक से ये मैच जीता था। नरवा पहाड़ स्पोर्टिंग क्लब की ओर से रायसेन मार्डी एक गोल किया,
एक गोल किया।
बम्बीर सुरई हांसदा ने दो गोल किया था नरवा पहाड़ स्पोर्टिंग क्लब की ओर से। और वहीं पर ठक्कर बापा क्लब की ओर से विशाल मुखी ने एक ही गोल किया था अपने टीम की ओर से। और इसी तरह से प्रीमियर डिवीज़न का ये मैच यानी कि नरवा पहाड़ स्पोर्टिंग क्लब और ठक्कर बापा का जो मैच था वो तीन एक से मैच समाप्त हुआ था। ये तो था कल का मैच। और आज का मैच यानी कि आज का आज का मैच यानी कि 22 जून 2024 का, तो आज होने वाला है मैच। आज एक बड़ा मैच होने वाला है जिसमें कि Tata Steel का सामना करने उतरेगी Jharkhand Sporting Club. और ये मैच होगा जेआरडी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में साढ़े तीन बजे से। और वहीं पर सुपर डिवीज़न का बात करें तो सुपर डिवीज़न में अरुणा समिति क्लब का सामना होगा जमशेदपुर बॉयज़ क्लब के बीच। गोपाल मैदान में ये खेल होने वाला है साढ़े तीन बजे से। ए डिवीज़न का ग्रुप ए में जो मुकाबला होगा Chota Nagpur football club versus Hansda star Jamshedpur, ये मैच होगा रमरी ग्राउंड में साढ़े तीन बजे से। ए ए डिवीज़न का ही ग्रुप बी में जो मैच होने वाला है वो मैच होने वाला है डोबो संग्राम संघ वर्सेस झारखंड बायर, और ये मैच होने वाला है टीन प्लेट स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में साढ़े तीन बजे से। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। और इस तरह से Jamshedpur League का अभी लगातार जो ताज़ा अपडेट जारी रहेगा, इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए जोहार, नमस्कार, वंदे मातरम।